What is generative AI? Generative AI kya hai दोस्तों? Generative Ai का हम जो है बार बार नाम सुन रहे हैं और एआई तो हमें मालूम ही है कि एआई जो है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस होता है। अब ये Generative Ai kya hai? तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का जो यूज़ है दोस्तों, आप इस समय बहुत जगह देख रहे होंगे। तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस अभी पहले तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का जो बनाया गया था वो इसलिए बनाया गया था कि आप जो भी तरह का आप डेटा अन्य प्रकार का मिलता है यूज़र से, उसको देखा जाए कि उनका व्यवहार कैसा है और उस व्यवहार के हिसाब से उनको एडवर्टाइज़ में प्रोडक्ट दिखाए जाएँ, है ना। अगर मान लीजिए आपका जो एआई है वो देख रहा है कि आप सर्च में बार बार जो है कॉफ़ी डाल रहे हैं, तो आपको कॉफ़ी से रिलेटेड आपको जो है वो कौन सी कॉफ़ी पसंद कर रहे हैं, किस टाइप की चीज़ें कर रहे हैं, तो उस हिसाब से आपको एआई बताता था कि आपको जो है कॉफ़ी की ऐड दिखाना है। अब Generative Ai kya hai दोस्तों? Generative Ai में चीज़ें जनरेट करने लगा एआई। पहले एआई का सिर्फ काम दिया था कि भैया आप मान लीजिए एआई कोई इंसान है, उस इंसान को ये काम दिया जाता था कि आप बैठो और जाके डेटा को खंगालो और निकालो। अब बोला जा रहा है उसको काम देने लगे हैं कि अब तुम एक काम करो, ऐसी पेंटिंग बना दो, एक काम करो तुम ऐसा गाना लिख दो, एक काम करो तुम अब इसमें इस तरह का गाना गा दो, एक काम करो तुम इसकी आवाज़ निकाल दो। तो क्योंकि वो एआई है, कोई इंसान तो नहीं है, उसकी लिमिटेशंस कम है, बहुत ज़्यादा जो है उसकी लिमिटेशंस नहीं है और वो हर तरह की चीज़ें कर सकता है क्योंकि उसे इसी तरह से बनाया गया है। तो यहाँ पे दोस्तों Generative Ai का सीधा सीधा मतलब ये है कि जो कुछ जनरेट कर सके, और जिसमें यहाँ पे बात हो रही है फ़ोटो की, इमेजेस की, वीडियोस की, है ना, कोई साउंड की, कोई लिरिक्स की, है ना। तो जो आप देख रहे हैं इस समय चैट जी जी पी टी आपने देखा, चैट जी पी टी फोर देखा, है ना, बहुत सारे ए आई टूल्स आपको वेबसाइट देखने मिल रही है जिसमें आप फ़ोटो से वीडियो बना सकते हैं, या फिर आप डायरेक्ट कोई रिसर्च करवा सकते हैं, या फिर आप किसी प्रकार की चीज़ें आप ढूंढवाना चाहते हैं वो ढूंढवा सकते हैं। तो रिसर्च हो गया, है ना, बहुत सारी चीज़ें आप जो है करा सकते हैं। तो ये सारा कुछ जो है दोस्तों इसी के अंडर में आता है, जो एआई हम कह रहे हैं कि Generative Ai, यही Generative Ai होती हैं, है ना। Generative Ai अब आने वाले टाइम में बड़ी बड़ी कंपनीज जो हैं Generative Ai का यूज़ कर रही हैं और उसी की हेल्प लेके अपने एडवर्टाइजमेंट बनाने के लिए कोशिश कर रही हैं, जिससे ये होगा कि जो इंसान, जो लोग बैठ के फ़िलहाल काम करते थे और ऐड बना रहे थे, है ना, वीडियो बना रहे थे, एडिटिंग कर रहे थे, वो सारा काम जो है एक टूल को दे दिया जाएगा, वो टूल को बता दिया जाएगा ये ये करना है, वो करके रिजल्ट दे देगा। यकीनन वो इंसानों से थोड़ा बेहतर होगा, उतना क्रिएटिव तो नहीं हो सकता क्योंकि क्रिएटिविटी कोई भी किसी के अंदर नहीं डाल सकता, वो इंसान के अंदर में है और वो एक अंदर से नेचुरल तरीके से आती है। तो I hope आपको आंसर मिल गया होगा कि Generative Ai kya hai, what is Generative AI. इसी तरह की जानकारी के लिए बनी रहिए techvilla यूट्यूब चैनल।